शिल्पा की ओर देखिए, उसने माथे पर एक सुंदर बिंदी लगाई है। बलविंदर ये सिख लड़का है। उसने अपने कलाई पर एक कड़ा पहना है। ये कौन से आकार हैं? ये सब वृत्ताकार हैं। भूमिति में इसे वृत्त कहते हैं। यह एक वृत्त है जहाँ वृत्ताकार दिखाई देते हैं। दीवार पर जो घड़ी की डायल है वो भी वृत्ताकार है। कंपास की सहायता से वृत्त निकालना सीख लो। कागज लीजिए, नोक वाली पेंसिल लीजिए, कंपास हाथ में पकड़िए, कंपास में पेंसिल ठीक से डालिए। ये देखिए कि पेंसिल की नोक और कंपास के धातु की नोक एक ही रेखा में हो। या आप कागज पर रखकर ठीक कर सकते हैं। कंपास का स्क्रू ठीक से चुस्त बनाएं। दो नोकों में कुछ अंतर रखें। कागज पर कौन सा भी बिंदु लीजिए। धातु वाले कंपास की नोक बिंदु पर ठीक से रखें। कंपास की पिछली बाजू ठीक से पकड़िए। अभी पेंसिल की नोक धातु के नोक के बाजू से घुमाइए। यह आकार वृत्ताकार है। मध्य बिंदु पर नाम दे डी। ध्यान में रखिए, धातु वाला नोक जिस बिंदु पर रखें वह वृत्त का केंद्र बिंदु है। यहाँ वो है डी। आप दो नोकों में अंतर रख सकते हैं। आपको अगर पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या चाहिए तो पाँच सेंटीमीटर का स्केल में नाप लेकर वृत्त निकालिए। अब तीन सेंटीमीटर का वृत्त निकालिए। बहुत खूब। अभी वृत्त की और जानकारी लेंगे। देखिए, ये है वृत्त। त्रिज्या के बारे में अब जानकारी लेंगे। त्रिज्या, वृत्त का केंद्र बिंदु कौन सा है? P, ये है। केंद्र बिंदु के यहां हम पेंसिल से एक छोटा सा बिंदु निकालेंगे, उसका नामांकन करेंगे P। वृत्त के घेरे पर तथा परिघ पर एक बिंदु लेंगे और उसका नामांकन करेंगे R, और एक बिंदु परिघ पर लेंगे और उसका नामांकन करेंगे अक्षर K से। अभी पहले P, बाद में R, बाद में P और K जोड़ लेंगे। हमारा धातु का अग्र P पर स्थित और पेंसिल का अग्र घूमता रहेगा। पेंसिल का अग्र R और K पर घूमेगा।
पी आर और पी के दोनों ही वृत्त की त्रिज्याएँ हैं। वृत्त में पी के पी आर पर त्रिज्याएँ होंगी। यह त्रिज्या समान लंबाई की होगी। ये लंबाई दो बिंदु में एक धातु का अग्र जहाँ होता है और दूसरा पेंसिल का अग्र जहाँ होता है। वृत्त के घेरे पर तथा परिख पर कौन से भी बिंदु से केंद्र बिंदु तक का अंतर समान रहेगा। त्रिज्या यानी परिख पर कौन से भी बिंदु से केंद्र बिंदु तक का अंतर। पट्टी पर धातु का अग्र ओ पर रखें, पेंसिल का अग्र धीरे से हिलाएँ और चार सेंटीमीटर का अंतर लें। अभी धातु का अग्र और पेंसिल के अग्र में चार सेंटीमीटर का अंतर होगा। तो अब हम पेंसिल का अग्र घुमा के वृत्त निकालेंगे, लेकिन हमें धातु का अग्र स्थिर रखना पड़ेगा। हमें चार सेंटीमीटर त्रिज्या का वर्तुल मिलेगा। कॉर्ड, रेखा तथा रेशा। अभी वृत्त पर कोई भी दो बिंदु लीजिए। यह दो बिंदु एक सरल रेखा में जोड़िए। ये काम पट्टी से कीजिए। उन्हें एम और एन ऐसा नामांकन कीजिए। यही रेखा को रेखा कहते हैं। अभी एम एन की तरह पी क्यू एल के ऐसे बिंदु ले सकते हैं और रेखाएँ बना सकते हैं। ऐसे वृत्त पर अनेक बिंदु लेकर अनेक रेखाएँ बना सकते हैं। डायमीटर, व्यास। जो रेखा वृत्त के मध्य बिंदु से जाती है उसे व्यास कहते हैं। ऐसी एक रेखा मध्य बिंदु निकालिए और केंद्र बिंदु P रहेगा। रेखा AB यह मध्य बिंदु से जाने वाली रेखा रहेगी। AB यह रेखा वृत्त का व्यास रहेगा। ऐसे अनेक व्यास जैसे के एल, बी एस निकाल सकते हैं। वृत्त में व्यास रेखा ज्यादा लंबाई की रहती है। व्यास है ए बी, त्रिज्या है पी ए, पी बी। हमने क्या सीखा? कंपास से वृत्त निकालना। वृत्त के केंद्र बिंदु से परिख तक की रेखा को त्रिज्या कहते हैं। वृत्त पर हम अनेक व्यास निकाल सकते हैं। वृत्त के घेरे पर के दो बिंदु जो रेखा को जोड़ते हैं उसे व्यास कहते हैं। वृत्त पर अनेक कॉर्ड्स रेखाएँ हो सकती हैं। डायमीटर की व्यास की रेखा वृत्त के केंद्र बिंदु से ही जाती है। वृत्त में अगणित व्यास हो सकते हैं। स्वाध्याय, सत्य या असत्य पहचानिए। वृत्त में एक ही रेखा हो सकती है। वृत्त में अनेक व्यास हो सकते हैं। वृत्त के किसी भी बिंदु से केंद्र तक रेखा जोड़ने से त्रिज्या बनती है। आकृति निकालिए और नामांकन कीजिए। व्यास, रेखा, त्रिज्या दिखा।